और लखनऊ में होने वाले 19 बारह 2021 के अधिवेशन में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी इनवाइट किया गया है। नमस्कार दोस्तों, Employee khabar चैनल की एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, नेशनल एजिटेशन कमेटी की ओर से सात बारह दो हज़ार इक्कीस को E P S ninety five pension धारकों की मांगों को लेकर माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री भारत सरकार को एक पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने विस्तार से E P S ninety five pension धारकों की समस्या और अब तक के E P S ninety five pension धारकों के लिए नियमों में जो बदलाव यहाँ पर किए गए, जिससे E P S ninety five pension धारकों को बार बार नुकसान हुआ, जैसे कि यहाँ पर पूरी तरह से पूंजी की वापसी, कम्यूटेशन Pension और यहाँ पर जो सीलिंग लिमिट है उनके बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है। तो काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये प्रपत्र आपके लिए यहाँ पर जानना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें आपको E P S ninety five pension धारकों की डिमांड के साथ साथ उनके जो नियम यहाँ पर समय समय पर बदले गए उसके बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। तो ये प्रपत्र की कॉपी जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जिसका विषय है वृद्ध E P S ninety five पेंशनरों को सम्मानपूर्वक जीवन जीने के लिए संसद के इसी सत्र में न्याय प्रदान करने हेतु प्रार्थना पत्र है। लिखा गया है कि माननीय महोदय, सविनय सादर निवेदन है कि देश के सड़सठ लाख औद्योगिक, सार्वजनिक, सहकार व निजी क्षेत्र के रिटायर्ड कर्मचारी यानी कि E P S ninety five pensioners, जिन्होंने अपनी सेवा काल में देश के नव निर्माण में अपना खून पसीना बहाकर देश को समृद्ध बनाया, आज वही E P S ninety five pension धारक अत्यंत कम Pension मिलने के कारण अत्यंत दयनीय व मरणासन्न अवस्था में जीवन जी रहे हैं व साथ ही परिवार और समाज में अपना सम्मान खोते जा रहे हैं। इस पीड़ित E P S ninety five pensioners में देश के सभी लोकसभा संसदीय क्षेत्रों में पेंशनर्स का समावेश है। कर्मचारी Pension योजना 1995 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से लागू की गई। Employe फैमिली Pension 1971 को बंद करके इसके सभी असिस्ट एंड लॉजिस्टिक्स EPS 95 योजना में सम्मिलित किए गए। किसी भी प्रकार की अन्य योजना Pension योजना का पर्याय न देते हुए सभी सदस्यों को इस नई योजना EPS 95 योजना में सम्मिलित होने के लिए मजबूर किया गया। उसी वक्त 1971 के पूर्व कर्मचारियों को इसमें शामिल नहीं किया और उन्हें उनकी इच्छा पर निर्भर रखा गया। इस पुरानी योजना में कर्मचारियों का काटा गया पैसा, जिसका आज का मूल्य लाखों का है, इस EPS 95 योजना में जमा हो गया। इसके बाद कर्मचारियों ने उनकी पूरी सेवा के दौरान सरकारी नियमानुसार चार सौ सत्रह रुपये, पाँच सौ बारह रुपये, बारह सौ पचास रुपये प्रति माह तक यहाँ पर जमा किए और वृद्ध पेंशनरों को औसतन Pension दी जा रही है, जो कि यहाँ पर ग्यारह सौ सत्तर रुपये मात्र है। यह राशि इतनी कम है कि इसमें पति पत्नी का जीवन यापन करना दूर, वृद्धावस्था में इस राशि की औषधि व उपचार का खर्च भी पूरा नहीं होता है। इस EPS 95 योजना के अंतर्गत जो यह अल्प राशि तय की जाती है वह Pension आजीवन कथापत रहती है। पूंजी की वापसी का प्रावधान भी सन 2008 में एक तरफा ही यहाँ पर समाप्त कर दिया गया। दिनांक सात एक उन्नीस सौ को देश के लगभग सभी समाचार पत्रों में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ ने आधिकारिक तौर पर विज्ञापन देकर प्रचारित व प्रसारित किया कि EPS 95 योजना सरकार की Pension योजना से 10 प्रतिशत से अधिक ज़्यादा लाभदायक रहेगी। नई Pension योजना अंतर्गत सेवानिवृत्त पर Pension संबंधी लाभ सरकारी कर्मचारियों को प्राप्त होने वाले लाभों से अधिक है। सरकारी कर्मचारी अपनी Pension पर महंगाई भत्ता वृद्धि प्राप्त करते हैं। नई Pension योजना के अंतर्गत इसका मूल्यांकन तीन वर्ष अथवा उसके पूर्व किए जाने का प्रावधान है। सरकार पर इस मूल्य को वार्षिक रूप से किए जाने पर सहमत हो गई है। इस योजना में पूंजी की वापसी का भी प्रावधान है इत्यादि एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर ईपीएफओ की तरफ से दिए गए, जो कि EPS 95 Pension धारकों को लुभावने लगे थे। इन्हीं सब विज्ञापनों से प्रभावित होकर उस समय कर्मचारियों का इस योजना की सदस्यता के लिए जबरदस्ती लागू करने का विरोध कम होता गया, क्योंकि यह सिर्फ भविष्य निर्वाह निधि जमा करने वालों के लिए बहुत लुभावना प्रस्ताव उस वक्त के केंद्र सरकार की तरफ से दिया गया था। लेकिन उसके बाद 2008 में पूंजी की वापसी, आरओसी व कम्यूटेशन और सन 2014 में वास्तविक वेतन पर उच्च Pension का प्रावधान भी एक तरफा रूप से इस योजना से समाप्त कर दिया गया। 2014 में माननीय प्रधानमंत्री महोदय जी आपने कम से कम Pension एक हज़ार रुपये करने की घोषणा की, लेकिन उसके साथ ही 2014 में योजना के नियमों में बदलाव किया और Pension की गणना पिछले 12 महीने की औसतन वेतन की जगह पिछले 60 महीनों के औसतन वेतन पर कर दी, जिससे Pension की राशि और भी कम हो गई। हमारे संगठन एनएसी ने पीड़ित EPS 95 पेंशनर्स की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाकर हम पेंशनर्स की उचित मांगों को मंजूर करवाने हेतु देश भर में पिछले पाँच वर्षों से तहसील स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक दिल्ली तक विविध प्रकार के आंदोलन किए हैं। माननीय श्रम मंत्री जी के साथ एनएसी के प्रतिनिधिमंडल की कई बैठकें संपन्न हुई है। वह श्रम मंत्री महोदय ने हमारी बातें ध्यान से सुनी, अधीनस्थ अधिकारियों के साथ कई बैठकें भी की, आश्वासन भी दिए, लेकिन मुख्य मांगों के संदर्भ में निर्णय नहीं लिए गए। माननीय श्रम मंत्री जी की सलाह पर व सभ्यता पर विश्वास रखकर देश के सभी आंदोलन वापस ले लिए गए। सिर्फ एनएसी के मुख्यालय बुल्ढाना महाराष्ट्र का दिनांक 24/12/2018 से क्रमिक अनशन अखंडित रूप से आज दिनांक 7/12/2021 तक यहां पर चालू है, जिसके एक हज़ार अस्सीवां दिन यहां पर जो है चलने लगा है। सौभाग्य के साथ 4/3/2020 को व दिनांक 5/8/2021 को माननीय श्रीमती हेमा मालिनी जी की अगुवाई में प्रधानमंत्री जी महोदय आपके साथ एनएसी के राष्ट्रीय अध्यक्ष कमांडर अशोक राउत व एनएसी के प्रतिनिधि मंडल की बैठक संपन्न हुई। माननीय प्रधानमंत्री जी अपने स्वयं ने हमारे संगठन के प्रतिनिधि मंडलों की समस्याएं बड़े ध्यान से सुनने के बाद संबंधित मंत्रियों को आदेश भी दिए, लेकिन अभी तक न्याय नहीं मिला है।
अब पेंशनर्स की मांगों को शीघ्र मंजूर करने हेतु EPS 95 पेंशनर्स की गंभीर समस्याओं और पेंशनर्स की व्यापक रोष व बढ़ती हुई मृत्यु दर को देखते हुए माननीय प्रधानमंत्री महोदय जी, आप तक, सरकार तक Pension धारकों की करुणा भरी पुकार को पूर्ण करने के लिए हमारी मांगों को मंजूर करने हेतु EPS 95 पेंशनर्स बचाओ राष्ट्रीय अभियान शुरू किया गया है। माननीय महोदय, सम्मान पूर्वक Pension वृद्धि हेतु 2008-9 में एक्सपर्ट कमेटी, 2014 में माननीय भगत सिंह कोश्यारी की अध्यक्षता में कोश्यारी कमेटी, फिर 2018 में हाई इम्पोर्टेंट मॉनिटरिंग कमेटी और फिर लेबर पर संसदीय समिति आदि समितियों की बैठक की गई है। मिनिमम Pension के विषय में ईपीएफओ द्वारा कहा जाता है कि वह सेल्फ फंडेड स्कीम है, लेकिन सत्य यह है कि सरकार का अंशदान 1971 की पुरानी Pension स्कीम में 1.16% था, आज भी 1.16% ही है। कोश्यारी समिति ने इसे बढ़ाकर 8.33% की सिफारिश की थी। ईपीएफओ की ओर से यह भी कहा गया था कि Pension वृद्धि बजटीय सपोर्ट के बिना संभव नहीं है, लेकिन वास्तविकता यह है कि ईपीएफओ के Pension फंड से ही रुपये सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए मासिक Pension संभव है, जिसका टेबल भी इस प्रपत्र के साथ संलग्न किया जा रहा है। वास्तविक वेतन व उच्च Pension के संबंध में सादर यह है कि स्कीम के प्रावधान होने के बाद भी उच्च Pension नहीं दी जाती। मजदूरी हेतु पेंशनर्स न्यायालयों में जाते हैं, जीतते रहे व ईपीएफओ का विरोध श्रृंखला जारी रही। अंत में दिनांक 4/10/2016 को सर्वोच्च न्यायालय ने EPS 95 पेंशनर्स के पक्ष में आदेश दिया। इसी आदेश के अनुसार सभी शासकीय औपचारिकताओं की पूर्ति के बाद कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने 23/3/2017 परिपत्र भी जारी कर दिया। इसकी घोषणा भी की। श्रम मंत्री के द्वारा लोकतंत्र के सबसे बड़े न्यायालय यानी कि संसद में इसकी घोषणा भी की गई, लेकिन बाद में ईपीएफओ के द्वारा 13/5/2017 को एक एंट्राइम एडवाइजरी जारी कर उच्च Pension पर रोक लगा दी और ईपीएफओ ने स्वयं के पत्र दिनांक 23/3/2017 के परिपत्र को अयोग्य यहाँ पर रख दिया। मेडिकल सुविधा के विषय में माननीय श्रम मंत्री ने संसद में समय समय पर संसद सदस्यों को पत्र लिखकर अवगत कराया कि योजना विचाराधीन है, कार्य चल रहा है, लेकिन ईपीएफओ दलील दे रहा है कि इस स्कीम में प्रावधान नहीं है। इन सब तथ्यों से लगता है कि कहीं ना कहीं EPS 95 पेंशनर्स के प्रति ईपीएफओ का छल तो नहीं है, क्योंकि ईपीएफओ के पास 5.5 लाख करोड़ से अधिक का Pension फंड होने के बाद भी कहता है कि पेंशनर्स को Pension देने के लिए उसके पास पैसे नहीं है। अब तो कहा जा रहा है कि EPS 95 स्कीम का रिफॉर्म किया जाएगा। इस तथाकथित रिफॉर्म में भी समय लगेगा और इसी समय में पता नहीं कितने हमारे सदस्य स्वर्ग सिधार जाएंगे। हम सभी पेंशनर्स को पहले से ही सरकार के निर्देशानुसार अंशदान कर चुके हैं। आपसे प्रार्थना है कि संसद के इसी सत्र में कृपया मिनिमम Pension 7500 महंगाई भत्ता मंजूर करवाए। यदि आवश्यक हो तो बजट में प्रावधान किया जाए या इसी के लिए बिल पास किया जाए। यह उचित मांग कोश्यारी समिति राज्यसभा पिटीशन एक की सिफारिश के अनुसार तीन हज़ार या अधिक तथा उस पर महंगाई भत्ता था, जो कि सात आठ वर्षों में बढ़ी हुई महंगाई को देखते हुए की गई है। ईपीएफओ के द्वारा अंतरिम एडवाइजरी जो कि इकतीस पाँच दो हज़ार सत्रह के परिपत्र को वापस लेकर ईपीएफओ के परिपत्र दिनांक तेईस तीन दो हज़ार सत्रह के अनुसार उच्च Pension प्रदान की जाए। सविनय सादर है कि मिनिमम Pension 7500 प्लस डीए व वास्तविक वेतन पर उच्च Pension का विकल्प, यह दोनों मांगे यदि साथ मंजूर नहीं की जाती तो उच्च Pension का विकल्प चुनने वाले पेंशनर्स की संख्या बढ़ती हुई उम्र, जमा की जाने वाली राशि की उपलब्धता आदि कारणों से नगण्य ही रहेगी। इस उच्च Pension के विषय में ईपीएफओ के कुछ अधिकारियों द्वारा बाल की खाल निकालने जैसा प्रयत्न किया गया है। गलत आंकड़ों को प्रस्तुतिकरण करके वरिष्ठों को भी इस कुचक में फंसाया गया है। EPS 95 Pension धारकों की जो तीसरी डिमांड है वो यह है कि सभी EPS 95 पेंशनर्स तथा उनके पति पत्नी को मुफ्त चिकित्सा सुविधा यहाँ पर मिले। यदि स्कीम में प्रावधान नहीं है तो कृपया आप करवाए। नियम कानून लोक कल्याण के लिए ही यहाँ पर बनाए जाते हैं। जिन सेवानिवृत्त कर्मचारी EPS 95 योजना में शामिल नहीं किए गए उन्हें उनका सदस्य बनाकर योजना में लाया जाए। पाँच हज़ार रुपये की राशि Pension के तौर पर प्रदान की जाए। देश के ऐसे निवृत्त कर्मचारियों की संख्या बहुत कम है। आगे पत्र में लिखा है कि माननीय महोदय, आपके द्वारा आश्वासन के बाद अब हम वृद्ध पेंशनर्स कहाँ जाए, कृपया इनके साथ न्याय कर इन्हें सम्मानपूर्वक जीने का अवसर प्रदान किया जाए। यह भी सादर है कि पिछले वर्षों में देश के प्रति माह लगभग पाँच हज़ार से भी ज़्यादा पेंशनर्स संसार को विदा कहते जा रहे हैं। अब ये दर और भी बढ़ती जा रही है। कृपया अब और अधिक प्रतीक्षा न करवाएं, क्योंकि सभी पेंशनर्स हमारे संगठन एनएसी के माध्यम से पिछले पाँच वर्षों से तो संघर्ष कर ही रहे हैं। अब अधिकांश पेंशनर्स जीवन के अंतिम पड़ाव पर है, वह उम्र पैंसठ वर्ष व उससे ज़्यादा है। व्यक्ति की औसतन उम्र सत्तर वर्ष है, उस हिसाब से कम से कम पाँच छः वर्ष तो हमें सम्मानपूर्वक जीने के लिए हक प्रदान किया जाए। माननीय महोदय जी, यह विशेष प्रार्थना है कि दिनांक 19/12/2021 को संगठन का राष्ट्रीय अधिवेशन लखनऊ में संपन्न होने जा रहा है। इस राष्ट्रीय अधिवेशन में आपकी उपस्थिति प्रार्थनीय है। कृपया मुख्य अतिथि के मार्गदर्शक के रूप में उपस्थित रहकर हमें मार्गदर्शन करें। आज़ादी के अमृत महोत्सव के शुभ अवसर पर Pension वृद्धि व मेडिकल सुविधा का ऐसा ऐतिहासिक निर्णय घोषित कर देश के सड़सठ लाख EPS 95 पेंशनर्स को जीवन दान प्रदान कर उन्हें कृतज्ञ करे। आपकी अति कृपा होगी। इस तरह का एक प्रपत्र माननीय कमांडर अशोक रावत राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी की ओर से आदरणीय प्रधानमंत्री महोदय को यहाँ पर भेजा गया है और इसकी कॉपी सभी संसद महोदयों को संलग्न की गई है। और लखनऊ में होने वाले 19/12/2021 के अधिवेशन में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी इनवाइट किया गया है। सो I hope दोस्तों आज के इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। ये चार पेजों का प्रपत्र जो कि एनएसी राष्ट्रीय संघर्ष समिति की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें EPS 95 Pension धारकों की Pension योजना के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है।
जिसमें कब क्या नियम यहाँ पर बदले थे, सरकार की ओर से किस तरह का प्रावधान कब यहाँ पर किया गया और Pension धारकों को उससे क्या लाभ और क्या नुकसान यहाँ पर हुआ, ये भी जानकारी आपको आज के इस वीडियो में मिल गई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी ऐसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा employee khabar चैनल के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।